इसके बाद एक टर्म आता है जिसको अपन बोलते हैं QuasistaticProcess. ये प्रोसेस सबसे नियर बाई होता है एक रिवर्सिबल प्रोसेस बनाने के लिए। जैसे कि हमने पहले भी पढ़ा था, रिवर्सिबल प्रोसेस में क्या होते हैं, जितने भी इंटरमिटेंट पॉइंट्स होते हैं वो सबके सब इक्विलिब्रियम में होते हैं। ऑल द इंटरमिटेंट पॉइंट्स, ये जितने भी पॉइंट्स आपको दिख रहे हैं ये सब इक्विलिब्रियम में होते हैं। तो QuasistaticProcess में ऑलमोस्ट ये कंडीशन रीच की जा सकती है। अब ये QuasistaticProcess क्या होता है ये थोड़ा समझते हैं एक बहुत ही इजी एग्जांपल के साथ में। अब जैसे देख लीजिए कि यहाँ पे देख, ये एक पिस्टन अरेंजमेंट बोल सकते हैं आप, वैसा ही है। और यहाँ पे ऊपर में एक वेट रखा हुआ है एम जी, तो इसका मास एम है। अब इसमें क्या, अब ये वेट की वजह से क्या होगा, डिस्प्लेसमेंट होगा, और इसमें जो प्रेशर जनरेट होगा वो कितना होगा, आपका जो वेट है डिवाइडेड बाई आपका जो पिस्टन का एरिया है। तो अब इसमें अगर एक बार में रख देंगे तो फिर वो उसको तो आप रिवर्सिबल प्रोसेस एनी हाउ बोल नहीं सकते हैं। इतना कुछ डिस्प्लेसमेंट अगर हो जाएगा, इंस्टेंटेनियसली होगा, तो वापस रिवर्सिबल होना वो पॉसिबल नहीं है। तो हम क्या करेंगे, व्हाट वी विल डू कि हम लोग इस जो ब्लॉक है, ये जो मास है, इसको स्लाइस बाय स्लाइस, ये देखिए स्लाइस बाय स्लाइस इसमें रखते जाएँगे धीरे धीरे करके, एक एक स्लाइस कर करके इसको रखते जाएँगे। इनफाइनाइट नंबर ऑफ स्लाइस नहीं है यहाँ पे, एन नंबर ऑफ स्लाइस है। ये मान लीजिए कि हज़ार स्लाइस रख दिए, दस हज़ार स्लाइस रख दिए इस मास के, तो उस हिसाब से यहाँ पे वैसे ही हज़ार या दस हज़ार आपके पॉइंट्स बनते जाएँगे, इंटरमिटेंट स्टेट्स जनरेट्स होते जाएँगे। तो उसमें क्या होगा कि वो जो आपका डिस्प्लेसमेंट जो इकट्ठे एक बार में हो रहा था, इंस्टेंटेनियसली हो रहा था, वो नहीं होते हुए धीरे धीरे डिस्प्लेसमेंट होगा और फाइनल पोजीशन पे बहुत ही स्लोली जाएगा। और रिवर्सिबल प्रोसेस का डेफिनेशन हम क्या जाने थे कि बहुत ही स्लो होता है, very slow process is there in reversible process. तो ये चीज़ इसमें अटेंड हो जाती है, बट फिर भी इतना करने के बाद भी कुछ एनर्जी लॉस हो ही जाता है। मतलब आप इतना, अ, मेहनत कर रहे हैं, स्लाइस बाय स्लाइस मास को डाल रहे हैं, बट फिर भी loss of energy is still there. So quasistatic process is almost reversible but not completely.